नमस्कार प्याले दोस्तों मैं डॉक्तर वेक आपका अनेशनार में बहुत स्वावत है रूज आजहां को बता दे वाले हैं कि अगर आपके चैरे पर वतलब जो मढलत चैरा जायर सवेलिंग वेलिग तो उससे क्या क्या अपके प्रोग्लम होतों है मतलब आपके सरीर के अंदर जो मसीनरी है और गंस है क्या वो problem में है या उनकी जो problem से बरती जा रहे हैं जिसकी वज़े से आपके चेहरे पर जो problem से वह नजर आ डगती है उसे के बारे में आज मापको डिटेल से बताएंगे और क्या बीमारी हो सकती उसके बाधे में भी एप deras क्या उसका का इंतर कि आपको प्रीवंटीब लेना है बचा लेना तो कि आज अगर आप मेरे इस चैनल पर ौसس्क्राइब कर सुद्व कर ले जो में आप जो कि हम पर मरीजों से रिसर्च करके उनके उपर मेडिसिंस एक्सपेरिमेंट करके या पी जो पीमारी उनको रिसर्च करके ही यह सब चीज़े आपको बताते हैं जिसकी वजह से यह समस्या उत्बंद होती चलिए शुरू करते हैं चेहरे पर आई सूजन से किन-किन और रॉ दोस्तों आज बत करना है कि आको सब्सक्राइब में लोगन को जादा तर मैंने दिखा नीचे घेर हो जाते जादा तुर सूजन आ जाती है उनको आपने देख ज़ा उगा पफ़ी आई हो जाती है नीचे ज्यादा आती है बहुत लोग तो में नीचे जैसी स्वेलिंग आती है तो दोस्तों उसका एक ही कारण होता है कि आपकी जो किड़नी है मतलब जो आपका किड़नी वर्क कर रहा है वो प्रॉपरस नहीं हो पा रहा है यूरम या तो ही पहले कि sullech को फिल्टर नहीं करता पाए पाण्य व्rators नहीं कर रहा है डिसके वज़े से आपको नीचे प्रॉब्लम्स Christian प्रॉप्लम्स करे यह में प्रप्रॉब्लम होती है अब मात करते हैं कि आपके आइग्यों मतलब आइग। तो जानते हैं कि हाट पर प्रेशर पढ़ रहा है मतलब आपके प्रॉब्लम्स की और प्रॉब्लम दॉझ रखके इंट्सप्र्णूंग में में a लौके सुरू हो सकता है यह सब समस्यां जादा आती है और दोस्तों आइब्रोस के ऊपर और अपने लिप्स के ऊपर लिप्स और नोस में आपको सेंटर अब बताते हैं कि आपको आखों के संटर हो तक के पिely के तेंटर यहां पर बेडे यहां को भर गुर्छा उस सिन्टर का स्पेस्न सेटर दें между का शर्चाइब आपके लीवर में अफेस्टेड्ड हो गया है सूर्यंद आ गई है और वह अच्छ नहीं कर पारा है जिसकी एकको ठाना डायजेश्ट नहीं हो पा रहा है रहे हैं। लगातार बना रहता हैं पढ़ा था हैं लगता है, हैं तो यह कुछ प्राइब आपको स्वेलिंग आजाती है तो दोस्तों उसके लिए आपको हो सकता है कि आपके सरीर में ठाइराइट की प्रॉब्लम चल रही हो या फिर आपने कोई भी ऐसी मेडिकेशन प्राइब जिससे आपको एलर्जी हो गई हो आपको कोई भी इस्वेलिंग चल नहीं हो बहुत सालों से सोडीयस जैसे एक्जीमाज जैसी प्रॉब्लम से जिसकी बज़े से आपके चेहरे पर स्वेलिंग आयाती है आपको यह चारण से जिसकी बज़े से आपके जो और्गन्स पर फ्रफेक्ट पड़ता है वह आपके चे चेहरे पर फेस पर फोकस बनाया रखे हैं और अपना दोस्तों अगर इन सब चीजों में प्रिवेंटिक करना है तो उसको क्या करना चाहिए पर चीजों सबसे पहले आपको अपना डाइट प्लान बिल्कुल सुनिश्टित करना पड़ेगा खाने का टाइम सही करना पड़ेगा और साथ और साथ ऑईली और फास्ट फूर्ट जंक फूर्पूर्ण बड़ेगी अक्सल मैं ने देखा है बहुत से लोग जंक फूर्ट फ पाने के लिए आपको डाइट प्लान पड़ना पड़ेगा और साथ यह साथ दोस्तों सुवे शाम गुर्मुना पानी पीते रहे आपको प्रॉब्लम्स होते तो आप एक अच्छे हो में पर फिजिशन के पास जा करके अपनी सारी रूटीन प्रॉब्लम्स बताएं जांच कर करवाएं अगर आपको कोई चीज समस्यां आती है दोस्तों अपने आप कोई भी घरे दू उपाय ना करें ऐसे अगर आपको इस सबस्क्राइब करने के साथ दोस्तों वैल आइकन के बटन को जरूर तबाएं जिससे जो हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन होंगी वह आप कोई आपको जाइनमें